हेलो एवरीवन, Raman's Kitchen में आपका स्वागत है। आज मैं आपके साथ शेयर करने आई हूँ पालक पनीर की रेसिपी। इससे पहले हम आगे बढ़ें, अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन ज़रूर दबाएं। देखिए 500 ग्राम पालक लिया है मैंने, इसे अच्छी तरीके से धो लिया है। इसके बाद प्रेशर कुकर ले लिया है, इसमें ये जो पालक है ये मैं डाल दे रही हूँ। पालक डालने के बाद इसको और अच्छा फ्लेवर देने के लिए मैं छः हरी मिर्ची डाल रही हूँ इसमें रफली चॉप करके। इसके बाद कुक थोड़ा सा पानी और डाल रही हूँ। कुकर का ढक्कन बंद कर देंगे और इसको गैस पर हाई फ्लेम पर रख देंगे। एक सीटी हाई फ्लेम पर आने देना है, उसके बाद गैस का फ्लेम ऑफ कर दें। देखिए कुकर को पहले चेक कर लेते हैं, इसका जो प्रेशर है वो रिमूव कर लें, उसके बाद ही कुकर खोलें ध्यान से। देखिए आप देख सकते हैं ये जो पालक है पूरी प्रॉपर बॉईल हो चुकी है। एक मिक्सर जार ले लिया है मैंने, इसमें ये जो बॉइल्ड पालक है ये मैं डाल देती हूँ। जार में डालने के बाद मैं इसे ठंडा होने के लिए रख दूँगी। साथ ही ये जो थोड़ा बचा हुआ पानी ये भी इसमें डाल दे रही हूँ, इसे ठंडा कर लेंगे। देखिए एक और ग्राइंडर लिया है मैंने, इसमें ये जो मैंने दो बारीक रफली चॉप प्याज डाले हैं, साथ ही पंद्रह से सोलह लहसुन की कलियाँ डाली और एक इंच अदरक, थोड़ा सा पानी डाल के इसका स्मूथ पेस्ट तैयार कर लिया है। इसके बाद मैंने तीन टमाटर लिए हैं मीडियम साइज़ के, इसको रफली चॉप करके इसकी भी मैंने प्यूरी बना ली है। पैन मैंने हीट कर लिया है। अब मैं देखिए चार चम्मच घी डाला है मैंने, ऑप्शनल है, आप चाहें तो तेल भी डाल सकते हैं। घी जो होता है बहुत अच्छा फ्लेवर देता है और हेल्थ के लिए भी अच्छा होता है, इसलिए मैं घी में बना रही हूँ। एक चम्मच जीरा डाला है मैंने। जैसे ही हमारा जीरा थोड़ा पक जाएगा उसके बाद ये जो हमने पेस्ट तैयार किया था ये भी मैं डाल दे रही हूँ। ये प्रोसेस थोड़ा लंबा है, दस मिनट तक आपको इसी तरीके से स्टर करते रहना है, हिलाते रहना है, जब तक जो हमारा मसाला है वो गोल्डन ब्राउन नहीं हो जाता है। इसी तरीके से मीडियम फ्लेम पर पकाते रहें। आप देख सकते हैं पकना चालू हो गया है। देखिए आपको जब तक इस कलर का नहीं आता है तब तक आपको पकाना है दस मिनट तक। इसके बाद हम इसमें सारे मसाले डालें, एक चम्मच नमक, एक चम्मच लाल मिर्ची पाउडर, ज़रा सी हल्दी, साथ ही आधा चम्मच धनिया पाउडर। इन सारे मसालों को हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। इन सारे मसालों को मिक्स करने के बाद मैं इसमें टमाटर की जो प्यूरी हमने बनाई थी ये भी डाल दे रही हूँ। इसे भी अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। देखिए हिलाते जाएँ, इस तरीके से इसको आपको मिक्स करते जाना है। अब हम मसाले को पकने देंगे जब तक मसाला थोड़ा तेल नहीं छोड़ देता है। पाँच मिनट तक पकाएंगे मीडियम फ्लेम पर। तब तक हम आप देख सकते हैं मसाले ने भी तेल छोड़ दिया है। ये जो Spinach है, ये जो पालक है मैंने पीस ली है, ठंडी हो गई थी इसलिए मैंने पीस ली थी। अब ये जो पालक है ये मैंने डाल दी है मसाले में, इसे भी हम अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। आप देख सकते हैं कितना अच्छा कलर आ चुका है। हमारे जो पालक पनीर की ग्रेवी है, मसाला है वो तैयार है। इसमें मैं ढाई सौ ग्राम पनीर डाल रही हूँ, पनीर क्यूब्स डाल दिए हैं मैंने। इसे मिक्स कर लेते हैं।
वैसे तो ये हमारा पालक पनीर बनकर तैयार है, लेकिन इसमें और अच्छा फ्लेवर देने के लिए मैंने एक छोटी सी तड़केदानी ली है, इसमें एक चम्मच घी और डाल रही हूँ, ज़रा सी लाल मिर्ची डालूँगी। इसको थोड़ा सा गर्म करने के बाद ये जो पालक पनीर है, जब हम सर्व कर रहे हैं, इसको ऊपर से डाल दें। देखिए इस तरीके से डाल दिया है मैंने। उसके बाद आप इसको नान के साथ, पराठे के साथ सर्व करें और ये रेसिपी ट्राई करें। अगर आपको मेरी ये रेसिपी पसंद आए तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन ज़रूर दबाएँ।